बिहार का पहला प्रोजेक्ट समुदाय द्वारा संचालित गोबर गैस धन योजना के तहत भोजपुर में पहला गोबर गैस प्लांट बनाया गया है। इस गोबर गैस प्लांट से गांव के आठ घरों की फिलहाल गैस उपलब्ध कराया जा रहा है, जिसकी कीमत रेगुलर एलपीजी सिलेंडर का आधा पड़ रहा है। जहां एक तरफ एलपीजी सिलेंडर की कीमत बारह सौ रुपये आता है तो गोबर गैस की कीमत महीने का सिर्फ छः सौ रुपये आने की उम्मीद है। भोजपुर जिले के संदेश प्रखंड के संदेश पंचायत अंतर्गत खुटियारी गांव में शुरू किया गया है गोबर गैस प्लांट। खुटियारी गांव में इस प्रोजेक्ट को चालू कराने के लिए करीब डेढ़ साल तक काम चला। इस पर छः लाख चौंतीस हजार रुपये खर्च किया गया है, जिसकी आर्थिक व तकनीकी सहयोग यूनिसेफ द्वारा किया गया है। गोबर गैस प्लांट से गांव के आठ घरों को गैस उपलब्ध हो रहा है। कोऑर्डिनेटर सूर्यबिंद ने बताया कि एक माह का गैस खर्च 500 से 600 रुपये हो रहा है। इस वर्तमान में आठ परिवार अपने अपने घरों में पाइप से कनेक्शन किए हैं, जो रसोई घर तक पहुंचता है। प्रोजेक्ट को चलाने के लिए खुटियारी गांव में एक टीम बनी है, जिसमें अध्यक्ष रवि कुमार जमीनदाता हैं, सचिव नौलाख यादव, कोषाध्यक्ष सुनील यादव समेत अन्य लोग भी हैं। टेक्निकल कोऑर्डिनेटर ने बताया कि प्रोजेक्ट को चलाने के लिए साढ़े तीन सौ किलो गोबर प्रतिदिन की जरूरत है, जिसको टीम में शामिल आठ लोग उपलब्ध कराते हैं। सुरक्षा में भी बेहतर है। टेक्निकल कोऑर्डिनेटर सूर्यबिंद ने बताया कि ये एक प्रयोग के तौर पर यूनिसेफ के पहल पर किया गया है, जो पूरी तरह सफल हो चुका है। अब इसे अन्य जगहों पर शुरू किया जाएगा। गोबर गैस प्लांट से जो गैस घरों में जा रहा है, उसके बहुत से फायदे हैं। पहला फायदा, गोबर इत्यादि चीज़ों के इस्तेमाल होने से गंदगी कम होगी। दूसरा, ये बहुत किफ़ायती है और तीसरा, इस गैस से आग लगने की संभावना बहुत कम है।
जो गैस सिस्टम लगा है कैसा है?
ठीक है अच्छा है फ़ायदा है।
हम्म
और जितना अपना जलावा होगा उतना पैसा आएगा मीटर के हिसाब से।
हम्म।
बहुत फ़ायदा है।
जो सिलेंडर पहले लगता था सिलेंडर और उस इसमें को दोनों में कौन सा बेहतर है?
यही वाला बेहतर है उसमें पैसा लगता था पैसा कभी हो या ना हो इसमें बहुत फ़ायदा है कि पैसा नहीं लगता है।
हम्म। इसमें पैसा कम लगता है।
हाँ।
अच्छा कितने दिनों से आपके घर में लगा है?
कितने दिन एक महीना हो गया है।
महीना दिन हो एक महीना। अच्छा तो आप लोग इसका इस्तेमाल अच्छे से कर रही हैं।
हाँ।
क्या चाहती हैं और लोग भी इस्तेमाल करें?
तब का बहुत फ़ायदा होगा सबको।
ठीक है, क्या नाम है आपका?
गीता।
पिता।